इस वक्त चीन के जो हालात हैं उसे देखेंगे आप तो उससे एक बहुत बड़ा डर जन्म ले रहा है और ये डर सिर्फ भारत को नहीं बल्कि दुनिया के लगभग सारे बड़े देशों को हो रहा है। इस मार्च महीने में 15 बिलियन डॉलर का निवेश चीन से निकाल लिया गया है और चीन के अंदर एक अफरा तफरी का माहौल बन गया है। यहाँ तक कि सीसीपी यानी जिनपिंग खुद भी अपने चीन को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। आम जनता में भी बहुत ज्यादा असंतोष देखा जा रहा है। पर इन सब के बीच भारत ने क्यों लौटा दिए हैं हेलीकॉप्टर्स और सैकड़ों मिलियन मांगे हैं सूद के साथ वापस। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, इसके अलावे बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। चीन इस वक्त दोहरी मार झेल रहा है। एक तो बहुत बड़ी समस्या चीन के अंदर शुरू हो चुकी है और चीन में अब सख्त किस्म के लॉकडाउन लगाने शुरू हो चुके हैं। महामारी का विकराल रूप देखने को मिल रहा है चीन के अंदर और चीन की सारी पॉलिसी धरी की धरी रह गई है। चीन ने ये कहा था कि उसने 90% लोगों को वैक्सीन लगवा दिया है और ये कह के चीन ने दुनिया भर में अपने वैक्सीन को बेचा भी, पर इतने कड़े प्रतिबंधों के बावजूद कोरोना का कहर चीन के ऊपर बढ़ता ही जा रहा है। चीन की आर्थिक राजधानी है शंघाई, जहां कल चीन के बताए हुए आंकड़े के अनुसार 25,000 नए मामले दर्ज किए गए। आप समझ लीजिए कि ये चीन का बताया हुआ आंकड़ा है, असल आंकड़ा कितना ज्यादा होगा। चीन बातें छुपाने में माहिर है, ऐसे में ये आंकड़ा और भी ज्यादा होगा। कहा तो ये जा रहा है कि इतनी ज्यादा मौतें हो रही है कि रखने को लाशों के जगह नहीं मिल रहे हैं और जो क्वारंटाइन सेंटर बनाया है वहां पे ऐसी तस्वीरें निकल कर आ रही हैं कि लोगों को खाने पीने की कमी हो रही है, खाने पीने के लिए लूट जैसा माहौल बन रहा है। पर सिर्फ इतना ही नहीं है, चीन का मेडिकल सिस्टम बिल्कुल चरमरा गया है। कोरोना के मरीज के भीड़ इतने ज्यादा हैं अस्पताल में कि बाकी बीमारियों के इलाज में भी दिक्कत आ रही है। यहाँ तक कि सरकार ने इतना बड़ा फैसला ले लिया है कि अधिकतर अस्पतालों में इमरजेंसी को छोड़कर बाकी बीमारियों के लिए कोई सर्विस नहीं दिया जा रहा है। और सिर्फ इतना ही नहीं है, शहर के अलग-अलग इलाके में नाकेबंदी कर दी गई है ताकि देश के दूसरे शहरों में भी इलाज के लिए नहीं जा पा रहे हैं लोग। लॉकडाउन के कारण शंघाई की सड़कें पूरी तरीके से खाली नजर आ रही है। सिर्फ यहाँ मेडिकल, पुलिस, हेल्थ वर्कर और डिलीवरी मैन दिखाई दे रहे हैं। बाहर निकलने के लिए वो भी विशेष परिस्थितियों में आपको कराना पड़ेगा न्यूक्लिक एसिड टेस्ट। इन सब के बीच में ये भी देखने को मिल रहा है कि दवाइयाँ खत्म हो रही हैं, खाना खत्म हो रहा है। इसके ऊपर से चीन ने हेलीकॉप्टर और ड्रोन लगाए हुए हैं निगरानी करने के लिए। करीब 225 पुलिस हेलीकॉप्टर और पुलिस ड्रोन इस्तेमाल किए हैं ताकि इस पूरे इलाके पर लोगों को घूमने, इकट्ठा होने से रोका जा सके। प्रतिबंधित जगहों पर आसमान से पूरी नजर रख रही है चीनी सेना और उसके साथ साथ लाउड स्पीकर के जरिए, रिकॉर्डेड वॉइस के जरिए घूमने वाले लोगों को चेतावनी दी जाती है। और तो और पकड़े जाने के बाद इनके ऊपर कठोर कार्रवाई, जुर्माना और बेइज्जती अलग से की जा रही है। चीन में इतना ज्यादा कड़ाई है, उसके बावजूद चीन से, चीन के क्वारंटाइन सेंटर से ऐसे वीडियो, ऐसी इमेजें निकल रही हैं जो बतला रही हैं कि हालात अब चीन के राष्ट्रपति के हाथ से भी बाहर निकलता दिख रहा है। लोगों के अंदर असंतोष और भी ज्यादा फैल रहा है। वहीं दूसरी तरफ ये तो जहां आंतरिक स्थिति है चीन की, बाहरी स्थिति में मार्च महीने में 15 बिलियन डॉलर के निवेश चीन से निकाले गए हैं और ये निवेश निकाले जाने का बढ़ता ही जा रहा है। एक पैनिक सा मच गया है, खास तौर पर चीनी बॉन्ड्स को लेकर जो फॉरेन इन्वेस्टर हैं वो अब डर गए हैं। अब तक के इतिहास में सबसे बड़ा विड्रॉल है, यानी कि एक मंथ में 15 बिलियन का निवेश निकाल लिया। ये बहुत बड़ा संकेत है चीन के लिए कि चीन के बहुत बुरे दिन शुरू हो रहे हैं। अब आप सोचेंगे ऐसा कि अचानक से क्यों निकाल लिया, रूस यूक्रेन में युद्ध हो रहा है, रूस के ऊपर प्रतिबंध लग रहे हैं, तो फिर चीन से इस तरीके से क्यों हो रहा है? तो आपको बता दें, रूस में प्रतिबंध लगे हुए थे बहुत पहले से भी, इसलिए जो बाहरी देश निवेश कर रहे थे रूस के अंदर या रूसी बॉन्ड को खरीद रहे थे तो वो एक तरह से सोच समझ कर खरीद रहे थे और एक लिमिटेड अमाउंट में खरीद रहे थे कि कहीं भविष्य में और भी ज्यादा प्रतिबंध लगते हैं तो उन्हें बहुत ज्यादा हानि न हो। पर चीन में अब से पहले निवेश बहुत ज्यादा हो रहा था, जियोपॉलिटिकल ऑर्डर बदल रहा है, अमेरिका लगातार धमकी पे धमकी दे रहा है, खास तौर पर चीन को कि परिणाम भुगतने होंगे। ऐसे में जिन्होंने इन्वेस्टमेंट लगाया हुआ है उनके अंदर एक डर सा हो गया है कि कहीं रूस के ऊपर जितने कड़े प्रतिबंध लगे हैं वैसे ही प्रतिबंध चीन के ऊपर तो नहीं लगेंगे। ऐसे में ये इन्वेस्टर धीरे-धीरे अपना पैसा निकाल रहे हैं, लेकिन एक-एक इन्वेस्टर धीरे-धीरे भी निकाल रहा है तो भी भारी पड़ रहा है और पहले महीने में ही 15 बिलियन का लॉस हो गया है। और आपको बता दें, चीन दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा बॉन्ड मार्केट है, जिसके पास कुल पाँच सौ इकसठ बिलियन का चाइनीज़ बॉन्ड है। पाँच सौ इकसठ के सामने पंद्रह बिलियन भले कम लग रहा हो, लेकिन ये इनिशियल है, एक ही महीने का है और किस तरीके से ये बहुत नीचे आ जाएगा वो आने वाले समय में आपको दिख ही जाएगा। पर इन सब के बीच आखिरकार भारत ने एक बड़ा फैसला ले लिया है और जिसके तहत भारत ने लौटा दिए हैं हेलीकॉप्टर। आपको अगस्ता वेस्टलैंड तो याद ही होगा, जिसके साथ 12 हेलीकॉप्टर की डील हुई थी और ये हेलीकॉप्टर थे वीवीआईपी श्रेणी के। करीब 106 मिलियन यूरो पेमेंट भी कर दिए गए थे अगस्ता वेस्टलैंड को। ये अगस्ता वेस्टलैंड मामला बहुत ज्यादा चर्चा में आया था और भ्रष्टाचार और घोटाले के आरोप लगने शुरू हो गए थे, जिसके बाद मामला इतना बड़ा अगस्ता वेस्टलैंड केस में सीबीआई की एंट्री तक हो गई। अब इटली गवर्नमेंट ने PM Modi से जी ट्वेंटी की मीटिंग के दौरान ये मदद मांगी कि फिर से रक्षा सौदों को बहाल किया जाए, पर इसका उल्टा हो गया। ऐसे तो अगस्ता वेस्टलैंड और इसकी पेरेंट कंपनी के ऊपर लगे बैन को भारत सरकार ने कुछ शर्तों के साथ हटा लिया, पर 106 मिलियन यूरो वापस मांगे हैं और जो तीन हेलीकॉप्टर पहली बैच के रूप में इटली ने भारत को दिया है उसे लौटा दिया है। हेलीकॉप्टर्स का इस्तेमाल भी नहीं किया गया था, ऐसे में इन्हें जैसे का तैसे वापस कर दिया गया है। वैसे आपको क्या लगता है, अमेरिका का अगला टारगेट चीन होगा? यही सोचकर इन्वेस्टर्स भाग रहे हैं। comment कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।